हेलो गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Navodaya Vidyalaya समिति में एक रिक्रूटमेंट आई हुई है, उसी बारे में हम लोग बात करेंगे। काफ़ी बड़ी ये रिक्रूटमेंट है, तो उसी बारे में ये पूरा डिटेल वीडियो होगा। आपको स्टार्टिंग से लेके एंड तक इस वीडियो को जरूर से देखना है। तो NVS में जो रिक्रूटमेंट निकला है 2022 के लिए, इसके लिए आपको अप्लाई करना है। लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए 10 फरवरी 2022। MTS, Stenographer, Computer Operator, Catering Assistant, Mess Helper, Female Staff Nurse, इसके अलावा और भी काफ़ी सारे यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट है। यहाँ पर Qualification पे भी हम लोग बात कर लेंगे। Assistant Commissioner के लिए यहाँ पर ग्रुप ए लेवल की पोस्ट है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो 5 होगी। अपर Age Limit यहाँ पर 45 इयर्स का दिया गया है। इसके लिए आपको Qualification लगेगा मास्टर डिग्री इन ह्यूमैनिटीज़ या फिर science commerce with 5 years experience. Assistant Commissioner की यहाँ पर vacancies है। एडमिन पोस्ट के लिए ग्रुप ए की ये पोस्ट होगी। दो vacancies यहाँ पर दी गई है। 45 यहाँ पर मैक्सिमम Age Limit होगी। ग्रेजुएट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Female Staff Nurse के लिए ग्रुप बी लेवल की ये पोस्ट होगी। 82 नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर दी गई है। अप टू 35 इयर्स यहाँ पर Age Limit दिया गया है। क्लास 12 इक्विवेलेंट बीएससी नर्सिंग यहाँ पर मांगा गया है। Assistant Section Officer group C level की ये पोस्ट है। इसके लिए 10 vacancies यहाँ पर दी गई है। मैक्सिमम Age Limit यहाँ पर 30 इयर्स कहा गया है। डिग्री यहाँ पर चाहिए, कंप्यूटर नॉलेज यहाँ पर आपको मांगा गया है। एडल्ट असिस्टेंट ग्रुप सी के लिए यहाँ पर vacancies है। 11 नंबर ऑफ पोस्ट है, जिसके लिए आपको बीकॉम यहाँ पर लगेगा। Junior Translation Officer की यहाँ पर पोस्ट है ग्रुप बी लेवल की, 4 नंबर ऑफ यहाँ पर पोस्ट है, जिसके लिए डिप्लोमा या फिर पीजी रिलेवेंट सब्जेक्ट में आपके पास में यहाँ पर होना चाहिए। Junior Engineer की यहाँ पर पोस्ट है, Civil यहाँ पर मांगा गया है, ग्रुप सी लेवल की यह पोस्ट होगी। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर 1 दिया गया है। Stenographer ग्रुप सी लेवल की यहाँ पर 22 नंबर ऑफ पोस्ट है। 18 से 27 साल के बीच में आपकी एज यहाँ पर होनी चाहिए। यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। क्लास 12 यहाँ पर आपका होना चाहिए। शॉर्ट हैंड यहाँ पर आपकी पास में सर्टिफिकेट यहाँ पर आपके पास में होना चाहिए। Computer Operator की यहाँ पर ग्रुप सी लेवल की पोस्ट है। 18 से 30 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर 4 दी गई है। डिग्री यहाँ पर चाहिए, 1 ईयर कंप्यूटर डिप्लोमा आपके पास में होना चाहिए। Catering Assistant group C level की यह पोस्ट है। 87 नंबर ऑफ यहाँ पर vacancies है। 35 साल यहाँ पर एज मांगा गया है। क्लास 12 एंड डिप्लोमा आपके पास में होना चाहिए कैटरिंग का। जूनियर सेक्रेटेरिएट का असिस्टेंट ग्रुप सी लेवल की ये पोस्ट है। यहाँ पर 630 नंबर ऑफ vacancies है। सीनियर सेकेंडरी टाइपराइटिंग नॉलेज यहाँ पर आपके पास में होना चाहिए। नेक्स्ट है यहाँ पर Electrician cum Plumber की यहाँ पर पोस्ट है। 273 टेंथ यहाँ पर मांगा गया है। आईटीआई इलेक्ट्रिशियन वायरमैन प्लम्बिंग का यहाँ पर आपके पास में सर्टिफिकेट होना, आईटीआई होना यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Lab Attendant group C level की ये पोस्ट है। 142 नंबर ऑफ यहाँ पर पोस्ट होगी। टेंथ ट्वेल्थ क्लास साइंस आपके पास में होना चाहिए। डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास में लेबोरेटरी टेक्निकल का। Mess Helper group C level की ये पोस्ट है। 629 यहाँ पर vacancies होगी। 18 से 30 साल के बीच में यहाँ पर आपकी एज होनी चाहिए। मैट्रिकुलेशन यहाँ पर मिनिमम Qualification मांगा गया है। Multi Tasking Staff की यहाँ पर 23 नंबर ऑफ पोस्ट है। 18 से 30 साल के बीच में यहाँ पर आपकी एज होनी चाहिए एंड मिनिमम Qualification यहाँ पर टेंथ लेवल का होगा। यहाँ पर हम लोग डेट की बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो डेट यहाँ पर लास्ट डेट जो होगी 10 फरवरी होगी एंड 12 जनवरी से यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करना यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर हम लोग फ़ीस की भी बात करेंगे, डिफरेंट कैटेगरी के पोस्ट के लिए डिफरेंट यहाँ पर फीस है। तो आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो वो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से आपको यहाँ पर पेमेंट करना है, एप्लीकेशन यहाँ पर करना है। तो जिसके लिए आपको जाना होगा official website पर। official website ये रही, यहाँ पर आपको navodaya dot G O V dot in पर जाना है। यहाँ पर आप देख पाओगे link to apply for various non teaching post, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जो स्क्रॉल हो रहा है यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हो, या फिर आपको यहाँ पर मेनू का एक ऑप्शन दिखेगा, तो मेनू के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। रिक्रूटमेंट के सेक्शन पर आपको जाना है एंड यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट vacancies का आपको एक कॉलम दिखेगा, तो वहाँ पर भी आप क्लिक करके यहाँ पर आ सकते हो। यहाँ पर आने के बाद में यहाँ पर डिटेल Notification यहाँ पर दिया गया है। तेरह जनवरी को ये नोटिस आया हुआ था, तो यहाँ पर आप क्लिक करके ये पीडीएफ जो है इसे डाउनलोड कर सकते हो। किस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किए हैं वो एक बारी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, ताकि नेक्स्ट वीडियो में हम लोग उस पोस्ट के बारे में डिटेल Syllabus लेके आएंगे। तो यहाँ पर आने के बाद में यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शन का एक पेज दिखेगा, तो सिंपली आपको सबसे नीचे जाना है, यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करके स्टार्ट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपका आवेदन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। किस तरीके से आपको आवेदन करना है, किस तरीके से अप्लाई करना है, वो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। Thank you very much guys for watching the video. Please like करिए इस वीडियो को, शेयर करिए अपने फ्रेंड के साथ और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिए।